The writer sees a girl named Savita in another hut mess. जो लेखिका है एक अन्य झोंपड़ी में सविता नाम की लड़की को देखती है। She is sitting with an elderly woman कि वो एक बुज़ुर्ग औरत के साथ बैठी हुई है and soldering piece of glass और एक जो ग्लास का टुकड़ा है, कांच का टुकड़ा है, उसको सोल्डर कर रही है। सोल्डर मतलब उसको टांका लगा रही है। She doesn't know that the bangles she is making are symbols of an Indian woman suhaag. तो वो सविता नाम की जो लड़की है, वो नहीं जानती कि जो उस चूड़ियों को बना रही है, वो जो भारतीय महिलाओं महिलाएँ हैं, उनके सुहाग का प्रतीक है। The old woman sitting beside her still has bangles on her wrist. जो बुज़ुर्ग और उसके साथ बैठी हुई है, उसकी रिस्ट में, उसकी कलाई में भी चूड़ियाँ हैं, उसने चूड़ियाँ पहनी हुई है। But there is no light in her eyes परंतु उसकी आँखों में रोशनी नहीं है, क्योंकि चूड़ियाँ बनाने के कारण उनकी आँखों की रोशनी चली जाती थी। She says that she has not enjoyed even one full meal of all her life तो वो बुज़ुर्ग औरत कहते हैं कि उसने अपनी पूरी लाइफ में पेट भर खाना कभी नहीं खाया। Her old husband says that he knows nothing except bangles तो उसका जो बुज़ुर्ग पति है वो कहता है कि वो नहीं जानता, सिर्फ़ चूड़ियाँ बनाने के अलावा कुछ भी नहीं जानता करना। However he feel some consolation to say that he has made a house for his family to live in तो फिर भी वो खुद को कंसोलेशन करता है। कंसोलेशन मतलब वो तसल्ली देता है कि इतनी गरीबी होने के बावजूद भी उसने लाइफ में कुछ नहीं किया, अपने परिवार के लिए और रहने के लिए घर बना सका है। The writer that the cry of poverty rings in every home in Firozabad. तो राइटर कहती है कि जो गरीबी की चीख है, क्राई ऑफ़ पॉवर्टी, गरीबी की जो चीख है वो फिरोजाबाद के हर घर में गूंजती है। The poor people are exploited, जो गरीब लोग हैं उनका शोषण किया जाता है by sahukars, policeman, middleman, bureaucrats and politician. उन साहूकारों द्वारा, पुलिसमैन द्वारा, मिडलमैन द्वारा, मिडलमैन होते हैं बिचौलिए, एंड ब्यूरोक्रेट अफसर शाहों के द्वारा और राजनीतिज्ञों के द्वारा। They have come to accept their poverty and exploitation as something natural. तो उन्होंने अपनी जो गरीबी है और जो उनका शोषण होता है उसको स्वीकार कर लिया है और ऐसा मान लिया है कि उनकी जो गरीबी है वो स्वाभाविक है। The writer feels happy that Mukesh has decided to break away from the vicious circle. अब जो मुकेश है, राइटर को जान के खुशी होती है कि उसने वो अपना काम छोड़ दिया है चूड़ियाँ बनाने का और निर्णय किया है कि वो जो विशेष सर्कल है उस चक्कर से वो बाहर निकलेगा। He had decided to go to a garage and learn the job of a motor mechanic. और उसने डिसाइड किया है कि वो एक गैराज में जाएगा और सीखेगा मोटर मैकेनिक, कि मोटर मैकेनिक बनेगा, उसकी जॉब करेगा। Thus he will one day be his own master. तो इस प्रकार वो क्या हो जाएगा, एक दिन अपना खुद का मालिक बन जाएगा। इसी के साथ हमारी कहानी ख़त्म होती है। धन्यवाद।